Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि केवी की तरफ से अब धीरे-धीरे करके जो है वो आप लोगों की इंटरव्यू की डेट आना स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी जो है, अ, यहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर की, वाइस प्रिंसिपल की, इनकी सबकी जो है वो इंटरव्यू की डेट जो है वो आने लगी है। यहाँ पर जो है आप देखिए 52 या 53 जो पोस्ट के लिए असिस्टेंट कमिश्नर की जो पोस्ट हैं उनके लिए जो यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड आई है कैंडिडेट की जो लिस्ट है ये इंटरव्यू के लिए, तो डेट जो है वो आप देख लें, डेट यहाँ पर जो है 10 अप्रैल जो है इंटरव्यू होगा। और कैसे करते हैं ये लोग, तो यहाँ पर जो है वो आपका रोल नंबर आ जाएगा, कैंडिडेट का नाम भी आएगा, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ, किस कैटेगरी से बिलोंग करता है ये भी आ जाएगा उसका, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए 52 या 53 पोस्ट के लिए जो है कितने बच्चों को बुलाया गया है, तो यहाँ पर जो है वो आप देख सकते हो लिस्ट में। मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में 3 गुना से ज़्यादा बच्चों को जो है ये लोग बुलाते हैं, ठीक है। तो अब ये देखिए 157 लास्ट में है विजय कुमार, इनको बुलाया गया है, ठीक है। यहाँ पर कैटेगरी जो है वो भी मेंशन हो जाती है कि देखिए एससी जो है एससी कैटेगरी यानी 131 से लेकर 157 तक जो है वो एससी कैटेगरी जो है इन स्टूडेंट्स को बुलाया गया है। और 130 तक जो है वो ओबीसी जो है इनको बुलाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए 130 तक, 65 से 130 तक जो है वो ओबीसी में जो आते हैं तो उनको बुलाया गया है। और जो जनरल कैटेगरी है उनको 64 बच्चों को, ठीक है, 64 बच्चों को जो है इंटरव्यू के लिए इनवाइट किया गया है। तो इससे थोड़ा सा जो है वो अंदाज़ा जो है वो आप भी लगा सकते हो कि कितने बच्चों को बुलाया जा रहा है, हमारे जो है वो मार्क्स कितने हैं, क्या हम इंटरव्यू की तैयारी करें या नहीं करें। तो ये मैंने आपको जो है इस वीडियो के माध्यम से जो है वो बताया है, क्योंकि सभी को पता है कि हमारे मार्क्स जो हैं वो इतने बन रहे हैं और हम जो हैं इंटरव्यू में जो है वो बुलाए जाएंगे, ठीक है, हमारा इंटरव्यू में नाम तो आ ही जाएगा। तो ये मैंने आपको बता दिया है। इससे थोड़ा सा अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जब ये 53, अ, पोस्ट या 52 पोस्ट के लिए जब 157 बच्चों को बुला रहे हैं तो आपका नाम भी जो है आएगा, यदि आप P R T, P G T, T G T का एग्ज़ाम जो है आपने दिया है, ठीक है। क्योंकि बच्चों के माइंड में ये चीज़ रहती है कि हमें तो बुलाया ही नहीं जाएगा, हम तैयारी क्यों करें। तो अगर उनको पहले से पता चल जाता है कि हमें जो है तैयारी करनी चाहिए क्योंकि हमारा भी नाम आ सकता है, तो वो पहले से जो अपनी तैयारी कर लेते हैं। तो इस तरीके से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट news है। और जैसे ही P R T, P G T, T G T के जो है कोई भी news आती है, कोई भी notice आता है, तो मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो चैनल पर जो है आप बने रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.